हेलो गाइस, स्वागत है आपकी मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज इस वीडियो में टॉप 5 स्मार्ट वॉच की बात करने वाले हैं, जो कि Best Rated और Best Selling smartwatch है। अगर आपका बजट 2000 से 10000 रुपये के बीच में है तो कौन से प्राइस ब्रैकेट में कौन सी स्मार्ट वॉच अच्छी है जानते हैं इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपका बजट 1000 से 2000 रुपये के बीच में है और आप एक स्मार्ट वॉच लेना चाहते हैं तो स्मार्ट वॉच से अच्छा है आप एक स्मार्ट बैंड लें, जो कि स्मार्ट वॉच के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करेगा। और अगर आपका बजट 2000 से 3000 रुपये के बीच में है तो नॉइज़ की तरफ से आने वाली colorfit Pro 2 smart watch है, जिसमें आपको फुल टच डिस्प्ले देखने को मिलती है। साथ ही में I P sixty eight water proofing के साथ में सभी तरह के हेल्थ रिलेटेड सेंसर भी देखने को मिलते हैं। इस स्मार्ट वॉच में आपको स्मार्ट नोटिफिकेशन का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, जैसे आप कॉल, मैसेज और रिमाइंडर को भी अपनी स्मार्ट वॉच में ही देख सकते हैं। साथ ही में 9 स्पोर्ट मोड के साथ में वॉच फेसेस का भी फीचर्स देखने को मिलता है। अगर आपका बजट 2000 से 3000 रुपये के बीच में है तो noise ColorFit Pro 2 smart watch एक काफ़ी अच्छी स्मार्ट वॉच हो जाती है। जनरली नॉइज़ की स्मार्ट वॉच काफ़ी अच्छी और सस्ती स्मार्ट वॉच होती हैं। अगर आपका बजट 2000 से 3000 रुपये के बीच में है तो आप no doubt noise ColorFit smart watch ले सकते हैं। अगर आपका बजट 3000 से 4000 रुपये के बीच में है तो अमेजफिट की तरफ से आने वाली बिप you smart watch है, जिसमें आपको 1.43 इंचेस की एच डी कलर डिस्प्ले देखने को मिलती है। साथ ही एस पी ओ टू के साथ में स्ट्रेस मॉनिटर फीचर्स भी देखने को मिलता है। इसके अलावा Amazfit Bip U smart watch में आपको 60 से भी ज़्यादा स्पोर्ट मोड और 50 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस भी देखने को मिलते हैं। नॉइज़ के कंपैरिजन में अमेजफिट की भी काफ़ी अच्छी स्मार्ट वॉच होती है। अगर आपका बजट 3000 से 4000 रुपये के बीच में है तो आप Amazfit Bip U smart watch ले सकते हैं। अगर आप स्मार्ट वॉच लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करके आप इन स्मार्ट वॉच को ले भी सकते हैं। अगर आपका बजट 4000 से 5000 रुपये के बीच में है तो आपको बहुत से ऑप्शन देखने को मिलते हैं। अगर आपके पास रियलमी का मोबाइल फ़ोन है तो आप realme smart watch 2 Pro भी ले सकते हैं, जिसमें आपको 1.75 इंच की बिग और ब्राइट डिस्प्ले देखने को मिलती है। साथ ही में डुअल सैटेलाइट जीपीएस का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। इस स्मार्ट वॉच में आपको सभी तरह के हेल्थ रिलेटेड फीचर्स देखने को मिलते हैं, चाहे ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटरिंग के लिए एस पी ओ टू सेंसर या फिर हार्ट रेट मॉनिटरिंग के लिए सेंसर। सभी तरह के सेंसर और I P sixty eight water resistance के साथ realme smart watch 2 Pro आती है। साथ ही में 14 डेज़ का बैटरी बैकअप भी देखने को मिलता है। अगर आपके पास रियलमी का मोबाइल फ़ोन है तो आप डेफिनेटली realme smart watch ही लें, जो कि रियलमी स्मार्टफोन के साथ बड़ी ही सीमलेस तरीके से वर्क करती है। अगर आपके पास रियलमी का मोबाइल फ़ोन नहीं है तो आप अमेजफिट की तरफ से आने वाली bip U pro smart watch भी ले सकते हैं, जिसकी प्राइस भी आपको four thousand nine hundred ninety nine rupees देखने को मिलती है। इस स्मार्ट वॉच में भी आप बिल्ट इन एलेक्सा और जीपीएस का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। अगर हेल्थ और फिटनेस पॉइंट ऑफ व्यू से Amazfit Bip U Pro smart watch की बात करें तो इसमें आपको एस पी ओ टू सेंसर के साथ में हार्ट रेट और स्लीप जैसे सभी तरह के मॉनिटरिंग फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। साथ ही में 60 से भी ज़्यादा स्पोर्ट मोड और वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं। अमेजफिट की भी काफ़ी कमाल की स्मार्ट वॉच रहती हैं।
जिनका रिव्यू और रेटिंग आपको काफ़ी शानदार देखने को मिलती है। अगर आपका बजट चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये के बीच में है तो आप Amazfit Bip U Pro smart watch भी ले सकते हैं। प्राइस थोड़ी फ्लक्चुएट होती रहती है, तो आप डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करके आप इनकी ओरिजिनल और अपडेटेड प्राइस भी चेक कर सकते हैं। चार से पाँच हज़ार रुपये के बीच में आपको नॉइज़ की तरफ से आने वाली noise ColorFit ultra smart watch भी देखने को मिलती है, जिसमें आपको इन स्मार्ट वॉच के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी तरह की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है। साथ ही में 1.75 इंच की बिग और ब्राइट डिस्प्ले भी देखने को मिलती है। तीनों ही काफ़ी शानदार और Best Selling Smartwatch हैं पाँच हज़ार के सेगमेंट में। अगर आपका बजट छः हज़ार से सात हज़ार रुपये के बीच में है तो Amazfit G T S two mini smart watch है, जो कि इस प्राइस ब्रैकेट में एक best smartwatch हो जाती है, जिसमें आपको 1.55 इंच की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। इस प्राइस ब्रैकेट में आपको किसी भी स्मार्ट वॉच में एमोलेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती। साथ ही Amazfit G T S two mini smart watch में आपको S P O two sensor के साथ में सभी तरह के हेल्थ रिलेटेड सेंसर भी देखने को मिलते हैं। साथ ही G T S two mini smart watch में आपको 70 से भी ज़्यादा स्पोर्ट मोड और वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं। अमेजफिट की ज़्यादातर स्मार्ट वॉच में आपको बिल्ट इन एलेक्सा और जीपीएस का फीचर्स भी देखने को मिलता है। काफ़ी शानदार डिज़ाइन और प्रीमियम लुक के साथ Amazfit G T S two mini smart watch आती है। अगर आपका बजट छः हज़ार से सात हज़ार रुपये के बीच में है तो आप no doubt Amazfit G T S two mini ही स्मार्ट वॉच लेना, जिसमें आपको शानदार डिस्प्ले के साथ में सभी तरह के फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। इन सारी स्मार्ट वॉच में आपको स्पीकर देखने को नहीं मिलता, जिससे आप कॉल तो रिसीव नहीं कर सकते, बट कॉल और एसएमएस का नोटिफिकेशन अपनी स्मार्ट वॉच में ही पा सकते हैं। अगर आपका बजट दस हज़ार से बारह हज़ार रुपये के बीच में है और अगर आप एक ऐसी स्मार्ट वॉच सर्च कर रहे हैं जिससे आप फ़ोन कॉल को रिसीव और डायल कर सकें, तो अमेजफिट की तरफ से आने वाली G T S two smart watch है, जिसमें आपको 1.65 इंच की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। साथ ही में बिल्ट इन एलेक्सा और जीपीएस का फीचर्स भी देखने को मिलता है। Amazfit G T S two smart watch में आपको बिल्ट इन माइक्रोफोन और स्पीकर देखने को मिलता है। साथ ही में ब्लूटूथ फ़ोन कॉल का फीचर्स भी देखने को मिलता है, जिससे आप बड़े आराम से अपनी स्मार्ट वॉच से ही फ़ोन को रिसीव और डायल कर सकते हैं। काफ़ी कमाल के फीचर्स के साथ Amazfit G T S two smart watch आती है। इस स्मार्ट वॉच में आपको थ्री जी बी म्यूज़िक स्टोरेज भी देखने को मिलती है, जिससे आप इस स्मार्ट वॉच में म्यूज़िक को भी स्टोर कर सकते हैं। साथ ही में 90 से भी ज़्यादा स्पोर्ट मोड और 100 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं। इस प्राइस ब्रैकेट में भी आपको ब्लूटूथ फ़ोन कॉल का फीचर्स किसी भी स्मार्ट वॉच में देखने को नहीं मिलता। काफ़ी शानदार लुक और प्रीमियम डिज़ाइन के साथ Amazfit G T S two smart watch आती है। अगर आपका बजट दस हज़ार से बारह हज़ार रुपये के बीच में है तो आप इस स्मार्ट वॉच को भी ले सकते हैं। अगर आप स्मार्ट वॉच लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करके आप इन स्मार्ट वॉच को ले भी सकते हैं। तो ये थी top 5 smartwatch जो कि सभी तरह के प्राइस ब्रैकेट में आती है। हमेशा एक ब्रांडेड ही स्मार्ट वॉच खरीदें, सस्ते के चक्कर में कोई भी नकली स्मार्ट वॉच ना खरीदें। इससे अच्छा है कि आप एक फिटनेस बैंड खरीद लें, चाहे एम आई का हो, रियलमी का हो या फिर रेडमी का हो, जो कि स्मार्ट वॉच के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करेगा अगर आपका बजट 2000 से कम है। तो ये था कंप्लीट वीडियो। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कीजिए।
So thank you so much for watching this video.